नमस्कार बहुत सबागत है आपका आप देख रहे हैं 2003 इसका महासंग्राम मैं हूँ आपके साथ रुतू गयानवानी राजनात सिंग बेंड में प्रचार पे दम दिखा रहे हैं रक्ष्रा मंत्री ने खनीता गाफ से चनाफ प्रचार शुरूप किया है ये बड़ी कबर अस वक्त आपको बता रहे हैं चनाफ नस्दीक हैं कुछे दिन बच्चे हैं और तूफामी प्रचार जो है दिगजो द्वारा लगातार किया जा रहा है मैं गाफ से राके शुकला प प्रचार की शुरुआत की गई और लगातार प्रचार की प्रफ्रिया शुरू है प्रत्याशिव के लिए प्रचार किया जा रहा है ये तस्वीरें आप देख रहे हैं गोत के खनीता गाफ से प्रचार प्रसार शुरू हुआ भिंड में राजनात संग की ये हुंकार की तस बीजेपी प्रत्याश्यों के लिए चुनाफ प्रचार किया जा रहा है ये तस्वीरें आप देख रहे हैं बेंट की तस्वीरें लेकिन कोई बाकला लुगली उठाकर नहीं सकता कह सकता तिराके शुक्रा के दामन पर कोई धर्ष्टा जाल की बात लेकिन जोगारा है हिंदुस्तां के कैसी पार्टी है जो कहती है वा करती है बयात दिलाना चाहता हूं आपको वन डिस्टोई प्रचार जो है दिग्ग जो द्वारा लगातार जारी है मैगाव में राकिर शुकला प्रत्याशी हैं जिनके लिए हुंकार भरी गई प्रचार प्रसार किया गया भिंट से नरिंद्र सिंग कुश्वा है उबीद्वार जल के लिए प्रचार किया जा रहा है अलग अलग जगा की तस्वीरें आपको लगातार दिखा रहे हैं किस तरह जो हैं डिगज मैदान में उप्रेंग कोई हैं और प्रचार प्रसार कर रहे हैं अजनाथ सिंग की हुंकार की तस्वीरें इस वफटार दिख रहे हैं अगर शेफ़ुरी में केंद्री इग्रा मंतुरी अमिर्शा ने विपक्ष पर जब कर प्रहार किया उन्होंने कहा कि कॉंग्रस पार्टी चार सी के फॉर्मुले पर चलती है सी फॉर करप्षिन, सी फॉर कमिशन, सी फॉर क्रिमिनल्स का राजजुनेतिक संट्रक्षन और सी फॉर कम्यूनिटी को आपस में लडाना उन्होंने कमल्नाथ पर भी जमकर निशाना साधा कमल्नाथ जी को आगे कर रही, मैं आज यहां कहना आ रहा हूं, कमल्नाथ पीज में डेड़ साल आ गए, डेड़ साल के लिए क्या किया, बहुत सारे उज्यों, उन्होंने मद्द्रेस में स्थापी कि आप बोलोगे कि नहीं कि एसा नहीं है, भाई, कुछ तो मद्द्रेस में कमीशन खोरी का उज्योग स्थापिश किया, मद्द्रेस में ट्रांसपर इंडर्स्ट्री लगाने का काम किया, बेटा तामादों के कल्यार का उज्योग स्थापिश किया, और फ्रस्टाचार के इंडर्स्ट्री लगाने का काम एक कमल्नाथ दिया, मित्रों तिवराजीने चालों तिवी इक्यावन से जादा गरीब कंद्यान जोजना एक बंती मुझे मालूम है कमलना खाने वाले नहीं है मगर वगवाण न करे कमलना खा गया तो गुमलाजली बहना भी बंद हो जाएगी और किसानों को 12,000 जिया मिनना भी नहीं आएगा कमलना खाने को लाना चाहिए ग्या लाना चाहिए ग्याएगा साधेयर किम सो करोर का मेजर गोटा ला किया 2400 करोर का अगस्ता वेई ने वेश्चरन में नाम आया चेटो करोड का इपको का घोटाला किया और पचीश जजार करोड की कर्जमाफी का घोटाला एक कमलनाथ नहीं किया कमलनाथ इतनी आयुश बढ़ गई अभी बेट ब्रा नहीं रहे क्या आपकी सुनने वाले नहीं है यह अग्रेस पार्टी प्वार्टी फॉर्टी फॉर्मूला पर चलती है यृष भार्टी से निकल कर जिकाद की धारा में इसको लाने के लिए भार्टी जनता पार्टी को बहुत देना बहुत जरूरी है जनसभा के बाद अमर्शा ने सरसोद में रोट्षो किया आशा के साथ संधिया भी मौजूद रहे तो लगातार दिगज मैदान में है और ये तस्वीरें आप रोट्षो की देख रहे हैं जनसभा के बाद अमर्शा ने सरसोद में रोट्षो किया और शा के साथ संधिया भी म सब्सक्राइब अब जो है चुराओं परचार जो है वो तेजी पकर रुका है ना के बल्म अब लगाता चोटे-चोटी सभाओं करके मद्दाताओं के भी जा रहे हैं आप देशक्ते तस्मीरों में केंद्री ग्रहमंत्री शीवपुरी जिलेके अमें पहुंचे हुए हैं और यहां पर करेरा विर्हान सभा कर रहा है इसके पहले करेरा में उन्हों इक बड़ी से अजन सभा को संभूजित किया उसके बार केंद्री मंत्री जोता जिती सिंदिया के साथ वो रत को सभा रोके निकले हुए हैं और यहां से पुछोर तक वो यहां पर जाएंगे दो विर जोती जगा को फोकस किया जा रहा है तमाम जो नेता है लुके के लिए पर चार करने में जोटे हुए हैं और जिस तरीके से लगातार वो अपनों भाशनों के माध्यम से प्रदेश की सरकार की उपलब्धिया गिना रहे हुए इसके साथी 15 महें की कमलना सरकार और 2000 पीम के पहले की बीजेपी सरकार पर भी निसाना लगातार साथ रहे हैं कि मरीज सेंगर के साथ सेलें सिंग बिजिटी सूपरी बालागाट में कॉंग्रस के राश्ट्री अध्यक्षर खडगे ने सभाकी और बीजेपी पर जम कर हमला बोला उन्होंने कहा कि बीजेपी कुछ बही कर ले कॉंग्रस की ही जीत होगी हम तरने वाले नहीं हैं आपको बता दें कि इस मौके पर सफा जला ध्यक्ष और कटंगी विधानसरा प्रत्याशी महीश सहारे ने कॉंग्रस जोइन कर देंगाट को उसको तुरक्चित राजिने के लिए जन्दा को उसको उसको अध्यक्राद के हम दिलाने के लिए खरिगे जी आपके से वो चाते हैं मोदी जी और उनके लोग कांग्रेस को कमजोर करना इनको घर में बिटाना कार्यकरताओं को घर में बिटाना ताकि वो खुद दिमोरलाइज हो जाए पस्त हो जाए तो उससे बीजेपी को फाइदा होगा यह सोच रहें यह सोच उनकी गलत है अब तो कांग्रेस किसी हालत में मद्यपरदेश में जीतने वाली कितने लोग जूट बोलने दो कितने लोग तुमको आश्वासन बीजेपी के लोग देने दो कुछ होने वाला नहीं है धार में सीम शेवराज ने जनसभा किया और कॉंक्रेस पर निशाना साथ्यों ने कहा कि कॉंक्रेस ने बीजेपी की होजनाय बंद करने का काम किया साथ्यों ने कहा कि जो बीजेपी ने किया वो विकास के काम कभी कॉंक्रेस नहीं कर सकती जो आपने कहा है, लिप्ट एरिजय संग से यहां पानी की दबस्ता करना, तो वह पानी की और विजली के जितने बड़े पिल आगाए हो, उनकी भी चिंता मत करना, मैं भरवा दूँगा, वाजन सोर पया महीना ही आएगा, अपनी जिन्दगी चीच से चले, परिवार चीच से चले, इसका फूरा अप्यात ने करूँगा, आपने बहुत लंबी बात नहीं करूँगा, मैं आप से लिवेजन करने आया हूँ, दिल से जर्ब सचो, इमानदाई से सचो, बताओ, मैंने जितना काम किया है। कॉंग्रस पर आरोफ लकाया, कहा कॉंग्रस जूट पर जूट बोलती है, कॉंग्रस के नेतरत रहीन है। इसलिए आप बताओ, ये सरकार फिर्चानी चाहिए कि नहीं। ये बाद ज्यान बजने मिरी लाजनी बहनाओ, ये खमरनाथ सबसाल की आयत है, सब योजनाय बन कर दी थी। जो देश के दिल में भी है, और अपने मध्ध प्रदेश के मन में भी है, जो जन जन के मन में है, ऐसे हमारे प्रधान मंतरी स्रिमान नरेंदर मोदी जी, आज हमारा स्वभाग्य है, मद्ध पृदेश आज चुनाव प्रचार का संख नाज करने पधारे हैं एक बार दोनों हाट उपर उठा के तालियां बजा के स्वागत कीजिए मोधी जी का बंदन कीजिए मोधी जी का अभिननदन कीजिए मोधी जी का हमारे सबी उम्मीदवार साथी का भाईो बेहनों बेटे बेटियो समय कम है और इसलिए मैं आप सब की और से प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ हम सब स्वभा के साली है कि जिनों ने उस समय जनम लिया जब मोदी जी भारत के प्रधान मंत्री है मोदी जी ने देश का मान सम्मान और सान पूरे विस्व में बढ़ाया हम सच मुच में धन्य है केवल एक ही बात कहके मैं अपनी बात समात करूँगा मोदी जी के आशी रवास से मद्व प्रदेश के विकास में और जन्ता के कल्यान में हमने कोई कसर नहीं छोड़ी है बहतर सरकार चलाने की कौसिस की है आप ही बताइए अपने जितने विकास के काम किये कभी कांग्रेश ने किये थे क्या जितनी कल्यान की योज़नाय गरीब की बेहनों की बेटे बेटियों की भाजबा की सरकार ने बनाई कांग्रेश ने कभी बनाई थी क्या हमने कैसी सरकार चलाई और कैसी सरकार चलाई तो फिर से ये सरकार बननी चाहिए भारती जन्ता पाइटी जीतनी चाहिए तो अपने इन सब उम्मीदबारों को आशिरबात दीजिए भारती जंता पालिटी को आशिरबाद दीजिए कमल के फूल की बटन दबाईए सारे उम्मीद बारों को भारी बहुमत से जिताईए बोलिये जिताईएंगे कमल के फूल की बटन दबाईएंगे सब उम्मीद बारों को आशिरबाद देंगे तो एक बार दोनों हाथ उठा के सब को आसिरवाद दीजिए बोलिये भारत माता की मोदी जी का साथ देंगे मामा को भी आसिरवाद देंगे तो उठाए दोनों हाथ बांद ये दोनों मुठी और मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की और हमें बिना किसी बिलंब के हमारे प्रिय प्रदान मंत्री स्रीमान नरेंदर मोदी जी से निवेदन करता हूँ जिबो आए और हमें संबोदित करें भारत माता की मैं खाटु शाम जी को सीश नवा कर प्रणाम करता हूँ स्री नागेश्वर पार्श्वनात तिर्दको भी मेरा प्रणाम रतलाम की पहचान स्वाद के लिए है रतलाम आए और रतलामी सेव नहीं खाया तो उसे रतलाम आया माना नहीं जाता है सही बात है ना यही सच्चाई है ना जब तीन दिसंबर को भाजपा सरकार की वापसी का जस्नम मनेगा तो लड़ू के साथ रतलामी सेव भी खुब खाया जाएगा मेरे परिवार जणों MP में भाजपा के समर्थन में चल रही यह आंधी अद्भूत है जो लोग दिल्ली में बैठ करके गुणा भाग करते रहते ना वो आज उनका हिसाब कताब बदल जाएगा अब चर्चा यह नहीं होगी कि कौन जितेगा चर्चा यह होगी कि भाजपा दो तिहाई बहुमत लेगा कि दो तिहाई बहुमत के कम रहेगा यह भाजपाई है जिसने MP को अगरिकल्टर में इतना आगे बढ़ाया यह भाजपाई है जिसने MP को रोड और रेल नेटवर्क में इतना आगे बढ़ाया यह भाजपाई हैं जिसने MP में आउद्धियों की विकास किया इसे आउद्धिनिक सिक्षा का हब बनाया इसलिए MP के लोग भाजपापर अटूट विस्वास करते हैं और भाजपापर मद्यप्देश का यह भरोसा तब से हैं जब देश में भारत को बाजप को बहुत कम लोग जानते थे आज तो भाजपा दुनिया का सबसे बड़ा राजरेतिक डल है आज केंद्र में करीब 10 साल से भाजपा की सरकार है वो भाजपा सरकार जिस ने भारत को विश्व में पाँच में नंबर की आर्थिक शक्ति बना दिया वो भाजपा सरकार जिसने कॉरोना के इतने बड़ए महाव संकट से उसमें देश को पिछड़ने नहीं दिया वो बाज़पा सरकार जिसके कारकाल में देश ने चंद्रमा पर अपना जंडा गाड़ा आज भारत के गवरों को नई बुलंदी मिली है नई पहचान मिली है और इसमें मद्य प्रदेश का भी बहुत बड़ा योगदान है और इसलिए लोग आज कहते हैं कि MP के मन में और मोदी के मन में इसलिए MP कर रहा है एक बार फिर है एक बार फिर हमारा इक बार फिर मेरे परिबार जनो देश हो या फिर हमारा मदब देश कॉंग्रेस के पास सिर्फ जूठी गोश्णा को का भॉंपों ही बच गया है मद्य प्रदेश के विकास के लिए फोस रोड में क्या होगा ये कॉंग्रेस को पता तक नहीं है इतनी दूर की कॉंग्रेस सोच ही नहीं सकती कॉंग्रेस के नेता फिल्मी है कॉंग्रेसियों के डायलोग भी फिल्मी है कॉंग्रेस की गोशनाएं भी फिल्मी है और जब किरदार फिल्मी है तब सीन भी तो फिल्मी होगा यहां कॉंग्रेस के दो नेताओं के बीच कपड़े फढ़ने की कॉंपिडिशन चल रहा है और अभी तो यह फिल्म का ट्रेलर है यह अपने अपने चेलों को बताते हैं कि एक बार अगर मोका मिल गया ना तो उसके बाद वो खुद के तो फाड़ेंगे आपके भी फाड़ेंगे तीन दिसंबर को भाजपा की जीत के बाद यहां कॉंग्रेस की असली पिक्चर दिखेगी कॉंग्रेस की असली सिर्फ उतवल होगी अभी तो प्रेक्टिस चल रही है साथियों कॉंग्रेस की आपसी लड़ाई में हमें एक बात कभी भी भूलनी नहीं है आप याद रखेए यह जो आपस में गुत्थम गुत्ता है न एक दुसरे के कपड़े फाड़ रहे न जहां भी उनका मोका मिला है न उन्होंने जन्ता के ही कपड़े फाड़ दिये हैं और इसलिए इनको अवसर देना ये बहुत बड़ा संकट होता है मेरे प्यारे परिवार जनों आप राजस्तान और चतिश्गड में देखिए पांच साल तक इनों ने इन राज्यों का क्या हाल कर दिया कॉंग्रेस मतलब राज्य में हजारों करोड के गोटा ले कॉंग्रेस मतलब राज्य में अपराथियों का बोलवाला कॉंग्रेस मतलब राज्य में गरीबों से विश्वास गाथ कॉंग्रेस मतलब राज्य में दलीतों पिछडों आदिवासियों पर अप्त्याचार कॉंग्रेस मतलब राज्य को बिमार बनाने की गारंटी आप जानते हैं कि हां के कॉंग्रेस के शिर्थ नेता हापस में क्यों लड़ रहे हैं यह सी एम की कुर्ची के लिए ही नहीं लेकिन वो उन्हें पता है उनकी दाल यहां गलने वाली नहीं है इसलिए वो सी एम कुर्ची के लिए नहीं लड़ रहे हैं यह जो अंदर गुत्तम गुत्ती चल रही हैं कपड़ा फाड काम चल रहा है न वो तो दोनों नेता तो अपने अपने बेटों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं कि आगे किसको मिलेगा लड़ाई इस बात की हैं कि किसका बेटा मत्य प्रधेश कॉंगолж पर कब जा करेगा कॉंग्छ जिर्फ परिवारवाद का पर्चम लहरा सकती है मत्य प्रदेश का पर्चम लहरा ना कॉंग्डेश के बस worं कि बात नहीं है साथियों, भाजपा आपके परिवार के वर्तमान, आपके बच्चों के भविश्च के लिए काम कर रही है, आपका सपना ही, मद्ध प्रदेश के मेरे भाईयों बहनों, मेरी गारंटी है, आपका सपना ही, मोदी का संखल्प है। इसलिए बाजपा सरकार गरीब की हर चिंता का समाधान कर रही है, गरीब की हर छोटी छोटी जरुरत को पूरा कर रही है। जैसे गरीब का बहुत बड़ा सपना होता है, कि उसके पास अपना पका गर हो। जब केंदर में कॉंग्रेस की सरकार थी, तो गरीबों के घर बनाने में उसकी कोई दिल्चस्पी नहीं थी। यह बहुत बहुत सरकार है, जिसने पिछले दस साल में चार करोड से ज्यादा घर गरीबों को बना करके दिये हैं। चार करोड घर, मंत्रप्रदेश में भी करीब करीब 50 लाग गरीबों को पी-एम आवास योजना के पक्के घर मिले हैं। यहां रतलाम में भी गरीबों के लिए 90 हजार घर बनाए गए। यह लाखों रुपया के घर हैं और इन में से अतिकतर घरों की रजिस्ट्री बहनों के नाम पर हुई है। और अब हमारा मत्रप्रदेश तो जब भी बहन याद करो तो मामा याद आही जाता है। याने यहां की हजारों महिलाएं लगपती बनी हैं। उनके नाम पर पहली बार कोई संपत्ती हुई है। हमारे शहरों में रहने वाले मद्यमबर के लोगों का अपने घर का सपना पूरा हो। इसके लिए भी केंद्र सरकार पुरी गंबेटा से काम कर रहे है। उसे गर खरिदे पर ब्याज में छूट देने वाली योजना चलाई जा रही है। और इस देश में आजादी के इतने सालों के बाद भी मद्यमबर के लिए, शहरी मद्यमबर के लिए किसी सरकार ने योजना नहीं बनाई थी। ये मोधी पहला प्रणमंतू है। जिसने इसकी चिंटा का, इस योजना का लाब लेने वाले मद्यमबर के हर परिवार को लाखrese रुप्यों की मदद हो रही है। मेरे परिवार जनो जब मैं गरीबों की बात करता हूँ तो इसमें भी सबसे बड़ी संख्या मेरे दलीद भाई भेन, मेरे पीछडे भाई भेन और मेरे आदिवासी परिवारों की रही है ये भाजपाई है जिसने कोरोना के संकिट काल में भी गरीबों को मुपतराशन देने की योजना बढ़ाई एक वक्त के खाने भी किये बूख क्या होती है ये गरीबी से निकला व्यक्ती ही मैसूस कर सकता है देश की किसी मा को किसी पीता को अपने बच्चे को भूखा ना देखना पड़े आज मोदी इसकी घरंटी बन गया है प्रदान मंत्री गरीब पल्याण अन्य उजना के तहट देश पे पिछले तीन साल से गरीबों को मुक्त राशन दिया जा रहा है मुक्त राशन से जुड़ा एक और निशना है और मोदी तो गरीबी से निकला है ना तो उसे मालुम है और मेरा एक और निणा है मेरा और एक निश्चे है वैसे तो यह योजना एक महिने के बाद उसका समय पुरा हो रहा है असी करोड गरीबों को मुक्त राशन देने वाली योजना डिसम्बर में पुरी हो रही है लेकिन मोदी का निश्चे है आने वाले पांच साल के लिए इसको बढ़ाया जाएगा आने वाले पांच साल तक असी करोड मेरे देश वासियों का चूला जलता रहे ये मोदी की गारंटी है अरब ये योजना पांच साल के लिए आगे बढ़ेगी गरीबों को राशन मुप्त में मिलता रहेगा उससे जो पैसे बचेंगे तो जीवन की और आवश्रक्ताओं के लिए मेरा गरीब लगाएगा देश के हर गरीब को हर माता बहन को मोदी जब गारंटी देता है न तो गारंटी पूरी करने की गारंटी भी साथ अध्या आता है साथ्यों भाजपा की डबल इंजिन सरकार की हर योजना के हिमूल में माता बहने और बेटियां सौचाले के अभाव में गैस कनेक्शन के अभाव में बिजली और पानी के अभाव में सबसे अधिक परिशानी हैं तो परिवार में हमारी माता हो बैनों बेटियों को होती है उजपाला योजना के कारण आधिवासी परिवारों की दलित पिछले परिवारों की करोर बैनों के दूए से मुक्ती मिली है और आपको कुछी दिन पहले रक्षा बंदन पर एक और खुशिलकवरी मैंने भेजी थी उजवला की लाबार्ती बेहनों के लिए गैस सिलिंडर 500 रुप्या सस्ता कर दिया गया बेहनों को पानी के लिए घर से दूर ना जाना पड़े इसका बीड़ा भी आपके इस भाई ने भुशाया है हर घर चलब यान के तहत मत्व देश के लाखों परिवारों को नर्थ से जल की सुविदा दी जा चुकी और वो दिन दूर नहीं जब एमपी के हर घर में पाइप से पानी की सुविदा होगी साथ क्यों डबल इंजिन सरकार का क्या फाइदा होता है इसका एक और उदारणा हमारे चंदन खाते है मोदी ने महिलाओं के बैंकों में खाते खुलवाए हर लाब उन बैंकों के खाते में पहुंचे इसकी विवस्ता की यहां मद्द प्रदेश की भाज़बा सरकार ने उन बैंक खातों के मादम से बेहनों बेटीों तक सीधी सहाज़ता पहुंचाई लाली बेहन योजना और लाली लख़ी योजना की प्रसंसा आज पूरे देश में हो रही है गर्वबती माताओं को भी अच्छा पोशक अहार मिले इसके लिए भी प्रदान मंत्री मात्रु मंद्रा योजना चल रही है इसके तहद भी मत्रदेश के लाखों बेहनों को सोला सो करोड रुपय दिये जा चुके है मेरे परिवार जनों माताओं बेहनों के शसक्ति करण किये सच्ची कोशिश भाजपास सरकार की सही पहचान है इसलिए भाजपाने महिलाओं को दी गई अपनी एक एक गारेंटी पुरी की है महिलाओं के लिए विदान सबा और लोग सबा में 33 प्रतिश्रत आरक्षण की मात पर कॉंग्रेस बर्सव तक बैठी रही हमने नारी शक्ति बंदन अधिनियम लाकार महिलाओं की पर्सव परिवार से बाहर देखी नहीं सकती इसलिए आदिवासियों के सच्चे ससक्तिकरण के लिए भी उसने कभी काम नहीं किया आप याद कीजिए देश की पहली आदिवासी महिला राश्पती जी का कॉंग्रेस ने कितना गंगोर गिरोथ किया था भाजपा के ही एक पुराने नेता को उनके खिलाब मैदाान में उतारकर कॉंग्रेस ने दिखाया जिवासी पेटी को रोकने के लिए किस हद तक जा सकती है कि इसलिनिए देश का अदिवासी समाज का कंग्रेस से बहब नाराज है कोंग्रेस को सजा देने के मूड में है औरे परिवार जणह आदिवास हितों की रक्षा आदिवासी भाइबेनों का कल्यान भाजपा की सर्वोच्च प्रात्फिक्ताओं में से एक है यह पाजपा है चितने देश की आजादी में आदिवासी समाज की योगदान को राश्री पैचान दी है यह पाजपा सरकार है जिसने भगवान बिर्शा मुंडा के जन्मदीन 15 नवंबर को जन जाती है गवरोदिवस गोशित किया है कुछ दिन पहले ही हमने राणी दुर्गावती की पांट सोभी जन्मजनती को दुमदाम से मनाया मुझे जबलपूर में उनके भवे समारक का गौन संस्कूरती के समारक का सलया न्यास करने का आउसर मि दोनों वहां जाकर के एक बहुत बड़े काम का अरम बगिया आज भारत के आदोनिक्तम रेलवे स्ट्रेशन का नाम रानिक कमलापती के नाम पर है आज चन्नायक तंट्या भूल के नाम पर मत्य प्रदेश में अनेक संस्तान है अनेक योजनाए है मेरे परिवार जनों अगल उत्पादों को देश-विदेश तक पहुंचाने के लिए पत्थिबत ना है इसलिए एक जिल्ला एक उत्पाद के तहट बन डिस्टिक बन प्रोड़क के तहट रत्लामी सेव को चुना गया है यहां नमकिन क्लॉस्टर भी स्थापित किया गया है जो नए अउद्योतिक क्लॉस्टर बन रहे हैं उससे भी छोटे-छोटे उद्योगों को बल मिलेगा नए टेक्स्टाइल पार्क से भी अनेक रोजगार बनने वाले भाज़पा के सासन में 21 सदी का मत्रदेश अब आद दूने की इंफ्रासेक्टर से लेश हो रहा है रत्लाम से भी कभी आंट लेन का एक्सप्रेश में होकर गुजरेगा पुरानी पीडी ने सोचा भी नहीं होगा लेकिन आज यह सच्चाई बन चुका है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेश में की वज़े से एक शेत्र कोटा और संवर्ज्य से से भी कनेक्ट हो गया है अब यहां उत्योगों के लिए नया गलीयारा बनने जा रहा है इसे यहां के युवाओं के लिए रोजगार के नय आवसर बनने जा रहे है इसे एक महत्वपुन व्यापारी केंद्र के रुपे मालवा की रत्लाम की पहचान और संप मेरे परिवार देश पैसा कोई नहीं है जिसे से जिसे कॉंग्रेस ने कभी ठगा नहीं है हर चुनाव में कॉंग्रेस कर्ज माफी का जुन जुना लेकर आती रहती है पिछली बार भी उन्होंने यही किया था लेकिन कॉंग्रेस का इतिहास है कि कॉंग्रेस की कर्ज माफी का सरकार को नहीं कौंग्रिस योक उनके चले चपाठा को ही मिलता है जब कि बाजबा सरकार कर के दिखाती है हम किसान के हर छोटे बड़े खर्चों की जिंता कर रहें पीम किसान संमान निती के तहट डेशपर के किसानों को दो लाग साथ हजार करोड रुपिये सीधे उनके बैंक खाते में जबा बेजे गए मद्द प्रदेश में डबल इंजिन सरकार के कारण किसानों को डबल फाइदा मिल रहा है आज अनाज हो या फिर दलान तिलान कॉंग्रेश राज की तुलना में भाजपा सरकार कहीं जादा मात्रा में खरीद कर रही है हाली में गेहू चना और दूसरी फ़सलों के मस्पी में भी बड़ी बड़ोत्री की गई है इसका लाभी मत्रदेश के किसानों को होगा किसानों को महंगा उरिया महंगी खाक ना खरीदने पड़े इसके लिए भी भाजपा सरकार लगातार काम कर रही है विदेशों में उरिया की जो बोरी तीन हजार रुपया की है आज बही बोरी भारत के किसानों को तीन सो रुपिये से भी कम मिलती है इस पर भी भाजपा सरकार लाखो करोड रुपिये खर्च कर रही है मेरे परिवार जनो समाज के हर वर्ग हर खेत्र हर परिवार के हिद में जब ऐसे काम होता है तब ही भाजपा सरकार इतना अधिक बरोसा होता है। यहां रत्लाम में जो कुछ मैं देख रहा हूँ वो भाजपा की प्रजण विजय का उद्गोश है। और सात्यों में अभी चत्तिस गड़ के आ रहा हूँ मेरे शब्द लिख लिए चत्तिस गड़ में भी भाजपा सरकार बनना ताए है। लेकिन भाजपा की प्यजय सिर्फ सीटों तक सिमे तही रहनी चाहिए बल्कि शत्प्रतिशत बूथों में कमल खिलना चाहिए। आप इतने बड़ी संख्या में आए आपके दर्शन का मुझे लाब मिला लेकिन मेरा एक काम आए है तो करना पड़ेगा करोगे हैं तो बहार टेंट के बहार लोग बहुत कड़े हैं वो सुन्द रहे हैं मरी बात जड़ा हाथ उपार करके बताईए मेरा काम करेंगे मेरा एक काम करेंगे आप लोग यह वाले टेंट वाले भी करेंगे यह वाले भी करेंगे पक्का करेंगे मैं बरुसा करो बाह तो मेरा एक काम करिए यह जो मैं कह रहा हूं न काम वो चुनावी काम नहीं है करोगे ना चुनाओ के लिए नहीं कह रहा हूं मेरे लिए कह रहा हूं करोगे पका एक काम करिएगा यहां से घर घर जाईए और हर घर जाकर के कहिए कि मोदी जी रतलाम आये थे मोदी जी ने आपको प्रणाम कहा है इतना कह देंगे मेरा प्रणाम पहुँचा देंगे हर परिबार में जब मेरा प्रणाम पहुचेगा वो माता वो भुजूर गर के परिवार के मुख्या जब मुझे आशिरवाद देते हैं तो मेरी काम करने की ताकत अने कुना पड़ जाती साथ को आप इतनी बड़ी तादाज में आये यह मोमेंट अब मना रहे मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद तो रतलाम में पहुंचे हुए हैं प्रधान मंत्री नरंदर मोदी दस बड़ी बात हैं प्रधान मंत्री नरंदर में गरीबों को मुफ्त राशन दिया बीजेपी सरकार ने गरीब की पीड़ा बीजेपी जानती है समझती है मोदी गरीबी से निकला है ये बात कहिए प्रधान मंत्री ने 80 करोड गरीबों को मुफ्त राशन दिया बीजेपी सरकार ने 5 साल तक कि योजणा मोदी की गारंटी है वहीं MPK हर घर मैं नल से जल मिलेगा लाडली बहना योजणा की तारीथ पूरे देश्म हो रही है यह बात भी कही थी लक्षमी योजणा की भी तारीथ पूरे देश्म हो रही है और एक-apore एक गारंटी पूरी होने का भरोसा प्रधान मंत्री नरंदर मोदी दे रहे हैं जमकर कॉंग्रिस्पन निशाना साधा बीज़ेपी सरकार के अपलब्धियां गिनाई तो आपका सपना ही मोदी का संकल्प है कॉंग्रिस मतलब गरीबों से विश्वास खात कॉंग्रिस पर जमकर प्रिहार किये हैं प्रधान मंत्री नरंदर मोदी ने रतलाम की पहचान स्वात के लिए जश्ट में रतलामी सेव भी खाया जाएगा फिलाल यहां पर रुकेंगे बहुत छोड़े से ब्रेक के लिए फॉरण लॉट रहे हैं